दोस्तों, अगर आप भी परेशान हो चुके हैं कि ये आधार कार्ड लिंकिंग और आधार कार्ड सीडिंग में आखिर फ़र्क क्या होता है, क्या दोनों सेम है, तो इसका जवाब है नहीं। आधार कार्ड लिंकिंग और आधार कार्ड सीडिंग दोनों अलग अलग है। चलो सबसे पहले आपको यह बता देता हूँ कि अगर आपके बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड सीड नहीं है तो आपको क्या क्या परेशानी आ सकता है। मेनली आपको दो बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। पहला, अगर आपके बैंक अकाउंट में कोई गवर्नमेंट की तरफ से पैसा आने वाला हो या फिर कोई सरकारी योजना से पैसे आने वाला हो तो वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएंगे जब तक आप अपने बैंक अकाउंट को आधार के साथ सीड नहीं करेंगे। और दूसरा प्रॉब्लम ये है कि आप कोई भी ग्राहक सेवा केंद्र या फिर बैंक की सर्विस सेंटर से अपनी आधार कार्ड की मदद से फिंगरप्रिंट देकर पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते। तो अब मैं आपको बताता हूँ आप आधार कार्ड अपने बैंक अकाउंट के साथ कैसे सीड करके ये सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले आपके बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड सीड है कि नहीं चेक करने के लिए अपने मोबाइल स्क्रीन या फिर कंप्यूटर स्क्रीन पर aadhaar seeding लिख के सर्च कीजिए। उसके बाद जो पहला वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक कीजिए। वेबसाइट खुल जाने के बाद वहाँ से थोड़ा नीचे आइए, फिर यहाँ पे अपना आधार नंबर डाल दीजिए, फिर यहाँ से जो कैप्चा कोड लिखा है वो भी डाल दीजिए। उसके बाद सेंड OTP पर क्लिक कीजिए। आपके आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक OTP जाएगा, उस OTP को डाल के सबमिट कर देना है। हमारा पहले से ही सीड है इसीलिए कंग्रेचुलेसन दिखा रहा है। अगर आपका भी कंग्रेचुलेसन दिखा रहा है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिसका नहीं हुआ है चलिए देखते हैं कि इसे कैसे करते हैं। तो आधार कार्ड सीड करने के लिए आप अपने बैंक के ब्रांच में जाइए जहाँ पे आपका खाता हो। अपने साथ डॉक्यूमेंट्स में अपना बैंक पासबुक, आधार कार्ड और उनकी एक एक जेरॉक्स कॉपी और एक अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेकर जाइए। इसके लिए जिसका भी आधार सीड करवाना है उसको खुद बैंक जाना पड़ेगा, क्योंकि आधार सीड करने के लिए जिसका नाम पर अकाउंट हो उसका अपना खुद का फिंगरप्रिंट देना पड़ता है। बैंक में जाने के बाद वहाँ पे जो कर्मचारी होंगे उनसे कहिए कि सर मुझे अपना बैंक अकाउंट के साथ अपना आधार कार्ड सीड करवाना है। यहाँ पे ध्यान दें कि कुछ कुछ बैंक के कर्मचारी नहीं जानते हैं कि यह आधार कार्ड सीडिंग क्या होता है और वो समझ बैठते हैं कि आप आधार कार्ड लिंक करने के बारे में बोल रहे हैं और वो कंप्यूटर पे चेक करके बोलते हैं कि आपका आधार तो पहले से ही लिंक है। इसीलिए अगर वो समझ नहीं पाते तो आप उनसे सीधा कहिए कि सर मुझे अपना बैंक अकाउंट का eKYC करवाना है फिंगरप्रिंट देकर। फिर उसके बाद वो समझ जाएंगे और आपको KYC का एक फॉर्म दे देंगे। उस फॉर्म को आपको भरकर सबमिट कर देना है और वहाँ मशीन में अपना फिंगरप्रिंट दर्ज कर देना है। अब आपके बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड सीड हो चुका है। अब 2 से 3 दिन के बाद जब आप वेबसाइट पर देखेंगे तो वहाँ पे आपको सक्सेसफुल दिखाएगा। तो अगर आपका कुछ डाउट रह गया है तो आप हमें कमेंट करके पूछिए और ऐसे ही वीडियो आगे देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।